हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस वीडियो में। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अपने Labour card, JK Labour card को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, इनकी official site Jammu and Kashmir building and other construction workers welfare board की ऑफिशियल साइट ओपन करनी होगी, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जैसे कि आपको SCREEN के ऊपर शो हो रहा होगा jkbocw.gov.in। इसको ओपन करने के बाद इस तरह से साइट आपकी SCREEN के ऊपर ओपन हो जाएगी। आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा construction worker with login ID, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद एक नेक्स्ट पेज आपकी SCREEN के ऊपर ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा पब्लिक यूजर, तो इसके राइट साइड देखेंगे अगर for any query please contact on this numbers. तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट नेम वाइज जो भी कंटेक्ट नंबर दिए गए हैं, आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इस नंबर, इन नंबर्स पे कॉल करके अपनी डिस्ट्रिक्ट वाइज जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट है उस नंबर पे आप कॉल करके इनसे अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं। तो आपको करना क्या होगा, पब्लिक यूज़र में अपने यूज़र नेम पासवर्ड एंटर करना होगा। मैं आपको बता दूं, यूज़र नेम में आपका मोबाइल नंबर आता है, पासवर्ड में जो भी आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम अपना पासवर्ड सेट किया होगा वो आपको सिंपली यहाँ पे एंटर करना होगा। इसके बाद आपको कैप्चा कोड, ये नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना होगा और लॉगिन पे क्लिक कर देना होगा। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद इस तरह से एक नेक्स्ट पेज आपकी SCREEN के ऊपर ओपन हो जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक here to continue पे क्लिक कर देना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद जो आपकी आईडी है वो सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएगी। यहाँ पे आपको वेलकम मैसेज शो होगा, आपका नाम और यहाँ पे लॉगिन वाई जो भी आपका नंबर होगा यहाँ पे शो होगा। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्कर दिख रहा होगा, कंस्ट्रक्शन वर्कर रजिस्ट्रेशन, आपको सिंपली रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक कर देना होगा। इससे नीचे आप रजिस्ट्रेशन स्टेटस भी चेक कर सकते हैं, मैंने वीडियो ऑलरेडी अपलोड की हुई है इसके बारे में। तो यहाँ पे जैसे आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म होगा आपकी SCREEN के ऊपर ओपन हो जाएगा इस तरह से। तो यहाँ पे होता क्या है मैं आपको बता दूं, जो भी जैसे आप कार्ड कह रहे हैं jk Labour card, वो अभी तक कोई अपडेट उसका आया नहीं है कि कैसे आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये जो आपको फॉर्म दिख रहा है यहाँ पे आपका कंस्ट्रक्शन वर्कर एप्लीकेशन नंबर होता है, तो ये फॉर्म आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आप अपना फॉर्म केयरफुली देख लें। तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना होगा। मैं आपको बता दूं, यहाँ पे लिखा होता है जैसे details of renewal submitted by the worker. तो यहाँ पे जो आपकी डेट, जो कि जो भी आपका ये फॉर्म है, जो Labour card है, ये एक Labour card, temporary Labour card कह सकते हैं आप इसको। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे ये इसकी रिन्यूअल डेट जो दी गई है, नेक्स्ट ड्यू डेट जो इसकी है वो 4/9/2021, तो यहाँ तक ये आपका वैलिड रहेगा। इसके अलावा मैं बात करूँ जो फिजिकली हार्ड कॉपी है, इसके रिलेटेड अभी कोई भी अपडेट नहीं आया है, तो वो मे बी जो भी होगा, क्योंकि आपकी जो एप्लीकेशन आईडी है वो सक्सेसफुली अप्रूव्ड कर दी गई है डिपार्टमेंट द्वारा। तो जो भी अभी तक ऑनलाइन कोई भी इसका प्रोसीजर नहीं है कि आप jk Labour card को डाउनलोड कर सकें, क्योंकि ये एक टेम्परेरी Labour card है, जो एप्लीकेशन फॉर्म है इसको आप अपना प्रिंट आउट निकाल के रख सकते हैं, ये आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये वैलिड चीज़ है एक। इसके अलावा मैं बात करूँ अगर जो हार्ड फिजिकली हार्ड कॉपी होगी वो या तो आपको घर पे डिलीवर की जाएगी या आपको ऑफिस से कलेक्ट करनी पड़ेगी। लेकिन उसके बारे में कोई भी अपडेट इन्होंने वेबसाइट वगैरह पे नहीं दिया है। इस डिपार्टमेंट में कोई भी अपडेट अभी तक नहीं आया है कि आपको फिजिकली कार्ड कहाँ से मिलेगा। लेकिन जो जे आपका जे एप्लीकेशन है, जो आप इसको प्रिंट आउट निकाल के रख लें, तो ये आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपको Labour card की ज़रूरत हो तो उसकी जगह ये आप लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई भी अपडेट आएगा कि कैसे फिजिकली कार्ड वगैरह कैसे मिलेगा उसके रिलेटेड हम इन्फॉर्म कर दें। लेकिन अभी तक कोई भी अपडेट यहाँ पे नहीं आया। आप नंबर, जो भी नंबर्स हैं उन पे फ़ोन करके भी पूछ सकते हैं इसके रिलेटेड। तो जो भी ऑनलाइन था, ऑनलाइन इसका कोई भी अपडेट नहीं है कि आप ऑनलाइन किसी भी तरीके से JK Labour card को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यही है, कोई भी एक ऐसा ऑप्शन नहीं है यहाँ से आप अपने Labour card को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यही एक आपका temporary form like a labour card है, तो आप इसको अपने पास रेफरेंस के लिए रख सकते हैं, तो आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं इसकी फ़ोटो कॉपी। इसके अलावा अगर कोई भी फिजिकली कार्ड के रिलेटेड अपडेट आएगा तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। Video अच्छी लगे तो Video को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।